तो भैया salaar का तो अभी ट्रेलर भी रिलीज होने वाला है, salaar रिलीज ट्रेलर जिसको कहा जा रहा है, उसको लेकर एक अच्छी खासी हाइप ऑलरेडी बन चुकी थी और ये हाइप जो है काफी हद तक मदद करेगी salaar की जो एडवांस बुकिंग है उसको और ज्यादा बढ़ाने में। बात जो अभी निकल कर सामने आई थी कि salaar को शोज काफी कम मिले हुए हैं और कई लोग मुझको भी क्रिटिसाइज करने लगे कि यार तुम शोज की बात क्यों कर रहे हो। तो भैया ऐसा है कि हम तो उसी काम के लिए बैठे हैं, हमारा काम ही है यहाँ पर शोज बताना आपको, और शोज की काउंट बताना, टिकट्स का काउंट बताना, एवरेज टिकट प्राइस, ये सब चीजें बताने का ही हमारा काम है, इसलिए बता रहे हैं। आपको नहीं अच्छा लग रहा है आप ना सुने, सीधी सी बात ये है। अब कोई जबरदस्ती नहीं है, मतलब मेरी बात ये है, ठीक है ना। तो salaar के बारे में अगर हम बात करें तो salaar के जब हमने कल रात को शोज देखे थे तब 2900 2700 के करीब कुछ शोज थे, मतलब काफी कम थे। उस टाइम पर ही डंकी के काफी ज्यादा शोज चल रहे थे। तो ऐसे में अगर हम लोग बात करें सबसे पहले इसके कौन कौन से स्टेट में कैसा क्या इसका चल रहा है, ऑल वर्जन्स की अगर हम बात करें स्टेट वाइज, तो इस मूवी के सबसे ज्यादा शोज की अगर हम बात करें तो वो मुझे दिखाई दे रहे हैं फिलहाल केरला में। 909 शोज हैं, 48 ऑलमोस्ट फुल हो चुके हैं और 90 जो है फिलिंग फास्ट है, मतलब यहाँ तो भैया बिल्कुल मजा आने वाला है। ऐसे ही कर्नाटका में भी बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, 613 शोज हैं, 98 शोज ऑलमोस्ट फुल हो चुके हैं और 89 शोज यहाँ पर फिलिंग फास्ट चल रहा है, मतलब यहाँ पे भी बढ़िया कॉम्पिटिशन चल रहा है। इसके अलावा दिल्ली की बात करें 310 शोज हैं यहाँ पर, उत्तर प्रदेश में 109 शोज हैं, पंजाब में 119 शोज हैं, महाराष्ट्र में 405 हैं। एंड सरप्राइजिंगली ये सारे जो मैं आपको स्टेट बता रहा हूँ ये नॉर्थ इंडिया के हैं। अब जो बता रहा हूँ यहाँ पर तो बढ़िया शोज दिख रहे हैं। मध्य प्रदेश में ओनली 63 शोज हैं, लो बोलते ही यहाँ पर कम हो गए। गुजरात में 374 शोज हैं, यहाँ भी बढ़िया नंबर सामने आ रहा है। तो शोज तो ठीक ठाक मिल रहे हैं, ऐसा तो नहीं कह सकते कि यार बहुत कम है, बट मुझे लगता है कि जो छोटी छोटी जगह जो टायर 2 टायर 3 सिटीज जो हैं वहां पे I think इसके शोज उतने नहीं चल रहे हैं। खैर अगर तेलुगु में बात करें, तेलुगु में सबसे ज्यादा इसके शोज आ रहे हैं बेंगलुरु में, 450 शोज हैं, 91 ऑलमोस्ट फुल हैं और 71 जो है वो फिलिंग फास्ट है। इसके बाद बारी आती है भैया मलयालम लैंग्वेज की। मलयालम लैंग्वेज में ऐसा नहीं है कहीं पर बहुत ज्यादा जा रहे हैं, जैसे कोच्चि में 80 हैं, तिरुवनंतपुरम में 74 हैं, अल्जापुजा में 27 हैं, कोल्लम में 36 है, तो यहाँ पर भी कोई ऐसा नहीं है। हालांकि बेंगलुरु में अगर हम बात करें तो मलयालम भाषा में 16 शोज ऑलमोस्ट फुल है और 12 फिलिंग फास्ट है, मलयालम की हम बात कर रहे थे। अब आ जाएगा हम तमिल के ऊपर, तो तमिल के बहुत ज्यादा शोज तो वैसे भी नहीं है। अभी अगर मैं आपको बता दूं तो मैं आपको बता सकता हूं कि इनके हद से हद 46 शोज चल रहे हैं इसके तमिल में इन टोटल, जिसमें कि कोयम्बटूर में 5 हैं, कोच्चि में 10 हैं, त्रिवेंद्रम में 27 हैं और थ्रिसुर में 4 शोज हैं। यहाँ पर कुछ ऐसा वो नहीं। कन्नड़ की बात करें तो कन्नड़ में भी कोई ऐसे खास शोज नहीं है। बेंगलुरु में 16 शोज हैं, मैसूर में 5 शो हैं, देवनागरी में 2 शो हैं और शिवमोगा में करीब 6 शोज हैं। हिंदी की बात करें तो हिंदी में काफी अच्छे नंबर ऑफ शोज मिले हैं। सबसे ज्यादा शोज अगर मैं आपको बताऊं तो इसके चल रहे हैं 296, एनसीआर में, दिल्ली एनसीआर के पास में। इसके बाद 200 शोज इसके चल रहे हैं मुंबई में, एंड then Ahmedabad में 101 शोज चल रहे हैं। अहमदाबाद गुजरात में इस बार बहुत शोज चल रहे हैं, मतलब डंकी के भी इसके अच्छे खासे शोज चल रहे हैं गुजरात में, और यहाँ पर भी अच्छा खासा नंबर इसको निकल कर आ रहा है। तो ये एक अच्छी पॉजिटिव साइड में कहूंगा कि भाई ये salaar के लिए पॉजिटिव साइड जा रही है। अब बात करें कलेक्शन की, तो देखिए जहां पर अगर हम डंकी की बात करें तो डंकी को जहां पर 6400 शोज मिल चुके हैं, तो वहीं पर अभी तक salaar को मिले हैं 3271 शोज, ऑलमोस्ट हाफ शोज है यहाँ पर भी। बट हाफ शोज होने के बावजूद भी इसने 3.26 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। तो कई जगहों पर आप देखेंगे लोग बोल रहे हैं कि भाई डंकी ने जो है salaar को पीछे छोड़ दिया है, बिल्कुल पीछे छोड़ दिया है। डंकी कलेक्शन 4.2 करोड़ है, salaar का 3.2 करोड़ है, पूरे 1 करोड़ का अंतर है अभी यहाँ पर। लेकिन फिर आपको ये भी देखना पड़ेगा कि पूरी की पूरी 3000 स्क्रीन का भी अंतर है, जो कि ऑलमोस्ट डबल कर देता है, उसका भी एक बड़ा कारण है। खैर शोज के हिसाब से आगे बढ़े तो तेलुगु में इसके 30 शोज हैं, 266 एवरेज टिकट प्राइस है, 78,000 इसके टिकट्स बिक चुके हैं। इसके बाद मलयालम की बात करें तो 815 शोज हैं, 33,000 इसके टिकट बिक चुके हैं, 137 इसका एवरेज टिकट प्राइस है। तमिल की बात करें तो 136 शोज हैं, 131 एवरेज टिकट प्राइस है और 3,773 इसके टिकट्स बिक चुके हैं। कन्नड़ की बात करें तो 36 शोज हैं, 140 एवरेज टिकट प्राइस है, 3155 इसके टिकट बिक चुके हैं। अब सरप्राइजिंग फैक्टर यह है कि हिंदी में इसके 1654 शोज हैं, है ना, 1654 शोज मतलब सबसे ज्यादा। इसके बाद मलयालम के 815, लेकिन उसके इससे आधे शोज हैं। पर सरप्राइजिंग बात यह है कि मलयालम में आधे शोज होने के बावजूद भी टिकट डबल बिक गए, 33,000 वहां टिकट बिक चुके हैं। और तेलुगु में तो सिर्फ 600 शोज में ही 78,000 टिकट बिक गए हैं, लेकिन हिंदी में 1600 शोज हैं, बट टिकट कितने बिके? मात्र 17,000। इससे आपको पता चलेगा कि साउथ में इस मूवी को लेकर क्या हाइप है। मतलब साउथ में तो पब्लिक पागल हुई पड़ी है और वहां टिकटों की बहुत ज्यादा मारामारी होने वाली, ये बात तय है। तो ऐसे में अगर हम इन टोटल बात करें तो 3271 शोज इसके निकलकर सामने आ रहे हैं। नंबर ऑफ टिकट सोल्ड की बात करें तो 1,36,000 शो टिकट्स इसके बिक चुके हैं और जो अमाउंट निकल कर आ रहा है ये 3.26 करोड़ का अमाउंट निकल कर आ रहा है। ये एक मोटा मोटा सिनेरियो जो है अभी इसका एडवांस बुकिंग का है। बट अब से कुछ ही देर में salaar रिलीज ट्रेलर भी रिलीज हो जाएगा और उसके बाद एक उम्मीद की जा रही है कि इसकी एडवांस बुकिंग में एक बार फिर से जंप देखने के लिए मिलेगा। प्लस मंडे से सुनने में आ रहा है कि और भी कई सारी जगहों पर एडवांस बुकिंग शुरू हो जाएगी। इवन हम अभी देख रहे हैं कि मैंने सुबह देखा था, फिर शाम को देखा, फिर अभी दोबारा सुबह देख रहा हूँ, तो काफी सारे नंबर ऑफ शोज देखिए हर बार बढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं कि शोज बढ़ नहीं रहे, धीरे धीरे शोज बढ़ते जा रहे हैं, धीरे धीरे एडवांस बुकिंग जो है काफी सारी जगहों पर ओपन होती जा रही है। तो ये एक बात है, ठीक है कि इसको नंबर ऑफ शोज तो फिर भी ठीक ठाक मिल जाएंगे। फाइनल शोज काउंट कितना आता है ये एक बहुत बड़ी देखने वाली बात होगी। लेकिन यहाँ पर salaar को एक अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, नॉर्थ इंडिया से ही बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है। इसके बावजूद कि डंकी से इसकी टक्कर होने वाली है, एक बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है। दोनों मूवीज का देखिए जॉनर भी अलग अलग है, पब्लिक भी ये बात जानती है। पब्लिक मुझे को ऐसा लग रहा है कि पब्लिक शुरुआत में salaar को देख लेगी एंड then जैसे ही उनको अगली बार टाइम मिलेगा they will go for Dunki, क्योंकि डंकी एक लंबी रेस का घोड़ा है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी अपने दूसरे वीडियो में बताया है कि डंकी एक लंबी रेस का घोड़ा है, वो लंबा चलने वाली मूवी है। और salaar जो है, अगर salaar अच्छी रही, इसका वर्ड ऑफ माउथ बढ़िया निकला तो ये लंबा चलेगी, लेकिन अगर इसको थोड़ा बहुत भी ऊपर नीचे हुआ इसके साथ में तो ये शुरुआत में बढ़िया कलेक्शन निकालेगी और उसके बाद फिर डिपेंड करेगा कि भैया वर्ड ऑफ माउथ इस मूवी का कैसा आया है। हाल फिलहाल की बात करें तो salaar की एडवांस बुकिंग कई लोगों को यहाँ पर लगी कि डंकी के सामने कम है, बट आप सिंपल सा फैक्ट याद रखिएगा कि डंकी के नंबर ऑफ शोज ज़्यादा हैं और salaar के नंबर ऑफ शोज कम है। अब सीधी सी बात है ना, अगर ये जो एक पेनड्राइव है, ये पेनड्राइव अगर 20 दुकानों में बिक रही है और ये पेनड्राइव अगर 5 दुकानों में बिक रही है, तो जो पेनड्राइव 20 दुकानों में बिक रही है उसको ही तो ज़्यादा बिक्री मिलेगी। यहाँ पर हालांकि हम ये बोल सकते हैं कि यार मेकर्स चाहते तो फिर ज़्यादा स्क्रीन रख लेते salaar की, बट देखिए नॉर्थ इंडिया में रेड चिलीज जो है उसका प्रभुत्व थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, जो कि मेकर्स हैं इस मूवी के, डंकी के। वहीं अगर salaar की बात करें तो salaar का प्रभुत्व जो है वो साउथ में ज़्यादा है, इसलिए आप देखेंगे साउथ में स्पेशली केरला एंड कर्नाटका आपको वहाँ पर बम्पर शोज देखने के लिए मिलेंगे salaar के। वहीं अगर हम बात करें गुजरात की, दिल्ली एनसीआर की, तो यहाँ पर आपको डंकी की शोज देखने के लिए मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं ये लैंग्वेज के ऊपर भी डिपेंड करता है कि जिस एक्टर की मूवी आ रही है वो किस रीजन में ज़्यादा फेमस है। हालांकि प्रभास की अगर हम बात करें तो बाहुबली के बाद वो वैसे भी एक पैन इंडिया लेवल के स्टार बन चुके थे और कहीं ना कहीं उनकी वही पैन इंडिया इमेज जो है इस समय दाव पे लगी हुई है और उम्मीद की जा रही है कि salaar के साथ में वो इसी इमेज को रिडम भी कर पाएंगे। अगर salaar के एंड में कोई एक आध ऐसा क्लू क्वेश्चन छोड़ दिया गया, जैसे कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, तो ये बात भी तय हो जाएगी कि भैया salaar जो है वो बड़ी हिट होने से कोई नहीं रोक पाएगा। कई सारे लोगों ने अब आके ये बात भी सामने बोली है कि भैया केजीएफ का इस मूवी में कोई लिंक नहीं है, और जिस कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं उस कॉन्फिडेंस को देखकर मुझे बुरा भी लग रहा है कि आखिर क्यों केजीएफ का लिंक नहीं है। अगर salaar और केजीएफ में कोई भी थोड़ा बहुत भी लिंक होता तो यकीन मानिए salaar के जो टिकट अभी आपको थोड़े बहुत दिख रहे हैं ना बिके हुए, वो इससे कहीं ज़्यादा बिक गए होते, कहीं ज़्यादा। खैर मूवी देखने के बाद पता चलेगा ये तो कि वहाँ पर केजीएफ का कोई लिंक है या नहीं, क्योंकि केजीएफ के सेकंड पार्ट के टाइम पर भी यही बोला गया था कि केजीएफ के थर्ड पार्ट को लेकर तो कोई बात ही नहीं हो रही, बट वो एंड क्रेडिट सीन में जाकर पता चल ही गया कि भैया मूवी किस तरीके से सामने आ रही है। क्या कहना है आप लोगों का इस बारे में कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।